और मैं कुछ आपसे before end of the video एक बहुत पावरफुल चीज़ शेयर करने वाला हूँ, और वो पावरफुल चीज़ है कि क्या होता है जब कंट्रियाँ दो ट्रिलियन डॉलर से पाँच ट्रिलियन डॉलर की तरफ टर्न करती है। देखना मत भूलिएगा आखिरी तक। नमस्ते दोस्तों, वापस एक बार मैं दीप गजबे आपके लिए लेके आया हूँ आज एक नया N F O called Kotak Multicap Fund, get the power of all into one single basket. But उसके पहले इसमें क्या है खास, क्यों इस N F O के बारे में हम लोगों ने सोचना चाहिए या फिर क्यों आपने इसको कंसिडर करना चाहिए, वो सारे बहुत सारे टेक्निकल बात करेंगे, बहुत सारी फंडामेंटल बात करेंगे, बहुत सारा डेटा एनालिसिस की बात करेंगे। बट उसके पहले वापस एक बार आपसे request, please do join Imperial Money channel. और चलिए चलते हैं एक बहुत ही शानदार जर्नी की तरफ। Right now Kotak of multi cap fund, get the power of one in all in one. So ये एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है स्मॉल कैप, मिड कैप और लार्ज कैप का। N F O चालू हो रहा है आठ सितंबर से बाईस सितंबर तक चलेगा। नाउ त्रिवेणी संगम किसका, लार्ज कैप का, स्मॉल कैप का और मिड कैप का, त्रिवेणी संगम। सो स्टेबल रिटर्न यहाँ से लार्ज कैप में, मॉडरेट रिटर्न मिड कैप से और high return multi cap small cap से। नाउ ये इन्होंने एक रिटर्न डिफर अक्रॉस मार्केट का स्लाइड दिया है, जहाँ पे अलग अलग मार्केट्स में अलग अलग जो चीज़ें हैं वो परफॉर्म करती है। तो कभी लार्ज कैप परफॉर्म करता है, कभी मिड कैप परफॉर्म करता है, कभी स्मॉल कैप परफॉर्म करता है। जब स्मॉल कैप परफॉर्म करता है तो लार्ज मिड कैप परफॉर्म नहीं करता है, जब लार्ज कैप परफॉर्म करता है तो small and mid cap perform नहीं करता है। This is the gist of this entire slide. Now इन लोगों ने जो कुछ किया है उसके बारे में था ये, इन्होंने जो उनका जो बी एम वी मॉडल है उसके बारे में बात की, इन्होंने सेट्स की बात की, multi cap twenty five percent each in large cap, mid cap and Triveni Sangam of large mid small cap. So इन इन्होंने एक मॉडल डेवलप किया है कि ऑप्टिमाइज ओवरवेट रखेंगे जब भी जहां पे अपॉर्चुनिटी मिलेंगी, आइदर लार्ज कैप रहे या मिड कैप रहे या स्मॉल कैप रहे। तो फिलहाल जो है मल्टी मल्टी कैप का जो मॉडल है वो क्या बोलता है, वो बोलता है पच्चीस परसेंट आपने ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है वो लार्ज कैप में रहना चाहिए, ट्वेंटी फाइव परसेंट आपने मिड कैप में रहना चाहिए और ट्वेंटी फाइव परसेंट आपने स्मॉल कैप में रहना चाहिए, पहली बात। नो दूसरी बात, बाकी का जो पच्चीस परसेंट इसका क्या करेंगे, तो ये डायनामिक एसेट एलोकेशन चलता रहेगा। मतलब पच्चीस परसेंट में अगर मान के चलिए लार्ज कैप सस्ता मिला तो लार्ज कैप में जाएंगे, मिड कैप सस्ता मिला तो मिड कैप में जाएंगे, स्मॉल कैप सस्ता मिला तो स्मॉल कैप में जाएंगे। तो मतलब पच्चीस परसेंट से डायनामिक एसेट एलोकेशन चलते रहेगा। Now what is very important, focus on economic revival. Large cap में फोकस रहेगा इकोनॉमिक रिवाइवल पे, जैसे बैंक होगी, एन बी एफ सी, इंश्योरेंस कंपनियां, फाइनेंशियल सर्विसेज, आउटसोर्सिंग में I T pharma होगा, डेमोग्राफिक में ट्रांसपोर्ट, पर्सनल केयर और कंज्यूमर केयर की बात करेंगे, कैपेक्स में इंफ्रास्ट्रक्चर, सीमेंट और कैपिटल गुड्स की बात करेंगे। Now important ये सिर्फ इतना नहीं है, मैं कुछ और पॉइंट पर आ रहा हूं, देखिए अभी मजा आएगा आपको। Next a focus on the port of gold is mid and small cap. और यहाँ पे मैं लास्ट टाइम भी मैंने जब एक वीडियो बनाया था एच एस बी सी का, तब भी मैंने मिड कैप की बात की थी। अभी भी ये लोग जो है वो फोकस जो है मिड एंड स्मॉल कैप पे है, और हमारा पोर्टफोलियो जो है इंपीरियल का, वो भी पोर्टफोलियो जो है more or less mid and small small cap के ऊपर काफी फोकस है। तो आत्मनिर्भर भारत में क्या होगा कि आत्मनिर्भर भारत में chemical, A P I, auto engineer ये चलेंगे, रूरल में crop production, fertiliser, farm equipment ये चलेंगे, रियल एस्टेट में real estate player, building material, home improvement ये चलेंगे, और ओपन अप कोविड में रिटेलिंग, लेजर ये चलेंगे। तो एक बहुत ही शानदार combination mid and small cap का यहाँ पे देखिएगा, ऐसा हमको लगता है या फिर कोटक को लगता है।
कोटक का जो ओवरवेट वाला प्रोप्राइटरी मार्केट मॉडल है, ओवरवेट वाला, ये मार्केट ये मॉडल बहुत ही शानदार इन्होंने बेस्ट किया है based on the mean reversion और इंडिकेटर एंड मोमेंटम। मतलब मोमेंटम मतलब ये लोग टेक्निकल्स देखेंगे, रिवर्जन जो है इसमें वो लोग जो है रिवर्जन इंडिकेटर देखेंगे। So mean reversion helps, overweight underweight के बारे में बात करेंगे। मोमेंटम जो है how long position कब तक होल्ड करनी है उसके बारे में बात करेंगे। ए यू एम का जो रेंज है नॉर्मली पाँच हज़ार करोड़ से पचास से पचहत्तर स्टॉक्स में लोग जाएंगे, और अगर ए यू एम पाँच हज़ार करोड़ के ऊपर तो साठ से सौ सौ स्टॉक में भी ये लोग जाएंगे। डिपेंड करता है कि स्मॉल कैप में जो वेट है उसमें ओवरवेट करना है कि अंडरवेट करना है। Stock selection is based on ability of enhance the return potential further, वहां से कहाँ ज़्यादा रिटर्न मिलेगा उसके ऊपर ही बात होगी। राइट now इन्होंने जो मॉडल डेवलप किया है इसमें से ग्यारह में से पंद्रह में से ग्यारह बार इनका मॉडल आउट परफॉर्म हुआ है, अच्छा खासा आउट परफॉर्म हुआ है। अगर मॉडल का सेवनटीन परसेंट का रिटर्न है तो यहाँ पे देखिए एकदम जोरदार तोड़ो फोड़ो रिटर्न दे दिया हमें, तो ये अच्छा मॉडल इन्होंने बिल्ड किया है यहाँ पे, राइट। पास्ट ओवरवेट एलोकेशन क्या बोलता है, तो ए बेस जो है वो सिक्सटी वन परसेंट की बात करते हैं, मिडल मिड कैप में जो है वो सेवनटीन परसेंट की बात करते हैं, स्मॉल कैप में ओवरवेट करके लोग ट्वेंटी टू परसेंट की बात करते हैं। नाउ अभी का जो करंट सजेशन जो है that is very important, और ये स्लाइड आपके बहुत काम की है कि अभी का जो करंट सजेशन ये इसके हिसाब से आपका जो मॉडल पोर्टफोलियो होना चाहिए कि लार्ज कैप में लोग twenty six thirty one percent जाएंगे, मिड कैप में they will be very much overweight of thirty seven to forty two percent and small cap में they are still overweight on thirty two to thirty seven percent. So this is something amazing portfolio what this guys this guys are doing. So I believe this is the portfolio which probably one has to really look into it in their portfolio as well. Driver क्या रहेंगे, सेंटिमेंट, फ्लो और फंडामेंटल, ये ड्राइवर रहेंगे। Third wave nobody knows now, ये आएगी नहीं आएगी, चीज़ें अभी भी uh, सही बहुत अच्छी नहीं चल रही है। लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो कोविड के वैक्सीनेशन डोजेस के एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये बहुत शानदार डेटा आया है। सो I believe, और ये डेटा कंसिस्टेंटली ऊपर जा रहा है। सो, ये देखिए इस डेटा के बारे में कि ये बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है कि अगर थर्ड वेव आती भी है तो उसकी इफेक्ट या एफिकेसी या वो कितना हैम्पर करेगी, क्योंकि अभी ये most of the people have basically पहला डोज उनका हो चुका है और सेकेंड डोज की तैयारी चालू है। That is one very important thing. A strong flow local और ग्लोबल से स्ट्रॉन्ग फ्लो है। स्ट्रॉन्ग फ्लो देखिए इंडिया में सबसे ज़्यादा है और बाकी उसके बाद ब्राजील में। तो India is one of the most biggest F P I flow यहाँ पे आ रहा है और F P I flow is very important. Retail investor भी बहुत मजबूत तरीके से क्वार्टरली डेटा बताता है कि बहुत मजबूत तरीके से रिटेल इन्वेस्टर ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया है, तो फ्लो रुकेगा नहीं। अब मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टडी जो है आखिरी में बताऊंगा, right. But promoter no ways, promoters are not selling, they are actually promoters are key marginal, उनके कहीं भी कोई सेल नहीं है यहाँ पे, तो बहुत शानदार तरीके से उसकी होल्डिंग बढ़ रही है, कोई तकलीफ नहीं है। Start of the new profit cycle, yes that is very very important. तो यहाँ पे जहाँ पे कैपेक्स जी डी पी रेशियो जो है वो यहाँ पे बॉटम हो गया था दो हज़ार बीस में, ये देखिए ये रिवाइवल चल रहा है अभी now. So this is very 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 important revival and this data is very important. So I believe this is the one data which probably you really have to look into it कि ये बताता है कि जी डी पी की साइकिल बढ़ रही है, that is very important, right. Now suitable for daughter की एजुकेशन करना है, सन की मैरिज करनी, रिटायरमेंट करना है, ड्रीम होम अगर आपको चाहिए तो ये एकदम बढ़िया सूटेबल प्रोडक्ट है आपके लिए।
कभी खुशी और कभी गम जो है वो उसमें स्मॉल और मिड कैप में आते आते रहता है, इमर्जिंग बिजनेस में भी आते रहता है, ब्लू चिप में भी आते रहता है। तो ये तीनों का कॉम्बिनेशन है, ना कभी कभी ना कभी खुशी ना कभी गम, हमेशा ज़्यादा खुशी ज़्यादा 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 पैसा, ऐसा वाला प्रोडक्ट है ये, राइट। कभी खुशी और कभी गम वही वाली बात है, तो वापस ऐसा नहीं होगा इसमें। फंड मैनेजर कौन है, तो again the fund manager would be Harsha Upadhyay, Devender Singhal. Benchmark क्या है, तो निफ्टी मल्टी कैप इनका बेंचमार्क है। NFO आठ तारीख से ओपन हो रहा है, बाईस सितंबर तक चलेगा। और what is very important, आँखों ही आँखों की होने मतलब अनोखी को होनी बना दे, अनहोनी को होनी बना दे वाला स्टोरी है इसमें। तो स्टेबिलिटी और ये ग्रोथ की कॉम्बिनेशन से आपको बहुत अच्छा रिटर्न जनरेट कर देगा ये। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने कही थी कि आपको मैं एक बहुत अच्छा डेटा जो शेयर करने की कोशिश रहेगी मेरी। तो डेटा क्या है, तो बहुत सारे ग्लोबल मार्केट्स जो है वो जिनका जो परफॉर्मेंस है वो परफॉर्मेंस कब आया है, तो परफॉर्मेंस जो है आप देखिए इकोनॉमी जो है वो मोस्टली तब बढ़ी है जब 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 कोई भी कंट्री जो है उनका मोटा मोटा जो ट्रांजिशन है या ट्रांसमिशन है या ट्रांस उनका जो जर्नी है वो दो ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी से जब वो पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी, कोई भी इकोनॉमी गई है अभी तक, इधर यू एस लीजिए, जापान ले लीजिए, चाइना लीजिए, बहुत पैसा बना है। और ये पैसा इतना मजबूत पावरफुल बना है कि मतलब इमेजिन कीजिए कि जैसे मैं बात करता हूँ कि चाइना की, चाइना ने पाँच साल लिए दो ट्रिलियन से पाँच ट्रिलियन जाने में, लेकिन उनका जो हैंगसेंग है, Hang Seng has been turns to become four times in five years. So that is what one thing. Now I take China, U S, U S ने ग्यारह साल लिए दो ट्रिलियन से पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी बनने के लिए, लेकिन यू एस उस पीरियड में पंद्रह टाइम्स का गेन मिला है उसको, fifteen times, and that is very important data, fifteen times. And now one more issue is basically Japan. Japan took around eight and half year, तो साढ़े आठ साल में, लेकिन जापानीज जो हैंगसेंग ये है, क्या बोलते हैं उनका stock market है, it has went from Uh, almost two thousand to thirty-seven thousand. So it's it's amazing data. So any economy which is transforming from the two trillion dollar economy to the five trillion dollar economy, and that is how actually the India अभी उसके ऊपर चल रहा है. So I believe that is a one of the fantastic opportunity to really grab into this kind of uh, multi-cap funds, and I believe I believe this will going to add the huge value in your portfolio. So see that आपका portfolio भी multi-cap portfolio होना चाहिए, और ऐसा portfolio जो आपको बहुत अच्छा रिटर्न करके दे, ऐसा portfolio जो आपको तीनों टाइप के बाजार, स्मॉल कैप रहे, मिड कैप रहे, लार्ज कैप रहे, या फिर जिसमें भी ओवरवेट होना है फंड मैनेजर डिसाइड करेगा, and then you can certainly make the good numbers out of it. Thank you very much for watching this video, and I am sure that we have really added the huge value in this particular uh, you can say the N F O. Please do add the comment on the comment box, that is a request, and अगर आपको कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन हो तो please you can write on us. Thank you very much. Thank you.